इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप अपने हातों की रेखाओं से ये पता कर सकते हैं कि आपके अभाग्य कैसा होगा जैसा कि आपको पता है कि यह जो उपर वाली जो रिखा होती है इसको हम कहते हैं फिर देर रिखा या हार्ट लाइन यह वाली जो बीच वाली जो रिखा आती है यह वाली हाँ पर यहां से ज üzerine जाती है, इस को हम कहते हैं मस्तिश्क रेखा, और यह हमारी है जो सबसे नीचे आती है हमारी, यह हमारी life line है, इन तीनों रेखाओं के लावा, जैसे आपको पता है अलग अलग mountains होते हैं, जैसे यह हमारा है, बुद, यह सूर्य, ये शनी ये गुरू ये शुक्र ये चंद्रमा का स्थान है ये मंगल का स्थान है उसके बाद से आपकी एक और रेखा जो यहां से शुरू होती है इसको हम कहते हैं आपकी भाग्य रेखा अब ये भाग्य रेखा हर के हाथ की अलग-अलग होती है कुछ लोगों में ये जो भाग्य रेखा है वो बिलकुल नीचे से शुरू होके ये आपके सूर्य के स्थान तक जाती है ऐसे लोगों का भाग्य बहुत ही अच्छा होता है और ये निरंतर अपने जीवन में राइस करते जाते हैं हमेशा सफलता को प्राप्ट करते है कुछ लोगों में ये जो भाग्य रेखा है वो थोड़ा उपर से शुरू होती है और फिर जो है अगर ये सूर्यत के स्थान तक जाती है इसका मतलब ये होता है कि शुरू के जो 20 से 25 वर्ष होते है उसमें उनको कुछ स्ट्रगल संघर्ष करना पड़ता है उसके बाद से वो सफलता कि प्राप्ट क्यों चले जाते है कुछ लोगों की जो ये भाग्य रेखा है वो शुरू होती है इस जगह से शुक्र से इसका तातिप पर ये निकाला जाता है कि शुरू में काफी संघर्ष देखने को मिलता है लेकिन विवाह के उपरांथ उनका जीवन धीरेदे ठीक होने लग जाता है उसके बाद से जो है वो धीरेदे करके ग्रोथ करने लग जाते है कुछ लोगों में जो है ये भागी रेखा और उपर से शुरू होती है उससे ये ताद पर होता है कि ये काफी संघर्ष करने के बाद से 35-45 की उमर के बाद से इनको जो है सफलता मिलनी शुरू होती है उसके बाद से उससफलता प्राप्त करते जाते है कुछ लोगों की जो है ये जो भागी रेखा है वो हिरदे रेखा से उपर शुरू होती है ये है जहां पर लोग साट साल की उपर उम्र में जाके और तब जाके सफलता को प्राप्ती करना शुरू करते हैं तो यह जो भागी रेखा यह depend करती है कि वह किस स्थान से शुरू होती है, कुछ लोगो की भागी रेखा, चंदरमा के स्थान से शुरू होती हैkickर उपर जाती है। ये लोग जो है लोगों के समूव में लोगों की मदद किसे जो ये लोग जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं और आगे बढ़ते हैं तो ये है भागी रेखा जो कि किस थान से शुरु होती हो कहां पर जाती है उससे ये पढ़ा चलता है कि कोई व्यक्ति अपने जीवन में कितना सक्सेस्फुल बनेगा धन्यवाद दोस्तों